नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel chikitsha tatwavigyan में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे गाय के दूध के बारे में। पृथ्वी पर का अमृत है क्या गाय का दूध? गाय का दूध पृथ्वी पर सर्वोत्तम आहार है, उसे मृत्युलोक का अमृत कहा गया है। मनुष्य की शक्ति एवं बल को बढ़ाने वाला गाय का दूध जैसा दूसरा कोई श्रेष्ठ पदार्थ इस त्रिलोकी में नहीं है। पंचामृत बनाने में इसका उपयोग होता है। गाय का दूध पीला होता है और सोने जैसा गुणों से युक्त होता है। केवल गाय के दूध में ही विटामिन ए होता है, किसी अन्य पशु के दूध में नहीं। गाय का दूध जीर्ण ज्वर, मानसिक रोगों, मूर्छा, भ्रम, संग्रहणी, पांडु रोग, दाह, तृषा, हृदय रोग, शूल, गुल्म, रक्त पित्त, योनि रोग आदि में श्रेष्ठ है। प्रतिदिन गाय के दूध के सेवन से तमाम प्रकार के रोग एवं वृद्धावस्था नष्ट होती है। उससे शरीर में तत्काल वीर्य उत्पन्न होता है। एलोपैथिक दवाओं, रासायनिक खादों, प्रदूषण आदि के कारण हवा, पानी एवं आहार के द्वारा शरीर में जो विष एकत्रित होता है उसको नष्ट करने की शक्ति गाय के दूध में है। गाय के दूध से बनी मिठाइयों की अपेक्षा अन्य पशुओं के दूध से बनी मिठाइयाँ जल्दी बिगड़ जाती हैं। गाय को शतावरी खिलाकर उस गाय के दूध पर मरीज को रखने से क्षय रोग अर्थात टीबी मिटता है। गाय के दूध में दैवी तत्वों का निवास है। गाय के दूध में अधिक से अधिक तेज तत्व एवं कम से कम पृथ्वी तत्व होने के कारण व्यक्ति प्रतिभा संपन्न होता है और उसकी ग्रहण शक्ति अर्थात ग्रास्पिंग पावर खिलती है, ओस तेज बढ़ता है। इस दूध में विद्यमान सेरिब्रोसाइड तत्व दिमाग एवं बुद्धि के विकास में सहायक हैं। केवल गाय के दूध में ही स्ट्रोनिटन तत्व है जो कि अणुविकिरणों का प्रतिरोधक है। रशियन वैज्ञानिक गाय के दूध घी को एटम बम के अणुकणों के विष का शमन करने वाला मानते हैं और उसमें रासायनिक तत्व नहीं के बराबर होने के कारण उसके अधिक मात्रा में पीने से भी कोई साइड इफेक्ट या नुकसान नहीं होता। कार्नेल विश्वविद्यालय के पशु विज्ञान के विशेषज्ञ प्रोफेसर रोनाल्ड गोराइटे कहते हैं कि गाय के दूध से प्राप्त होने वाले एमडीजीआई प्रोटीन के कारण शरीर की कोशिकाएं कैंसर युक्त होने से बचती हैं। गाय के दूध से कोलेस्ट्रॉल नहीं बढ़ता, बल्कि हृदय एवं रक्त की धमनियों के संकोचन का निवारण होता है। इस दूध में दूध की अपेक्षा आधा पानी डालकर पानी जल जाए तब तक का उबालकर पीने से कच्चे दूध की अपेक्षा पचने में अधिक हल्का होता है। गाय के दूध में उसी गाय का घी मिलाकर पीने से गाय के घी से बने हुए हलवे को सहन हो सके उतने गरम-गरम कोड़े जीभ पर फटकारने से कैंसर मिटने की बात जानने में आई है। गाय का दूध अत्यंत स्वादिष्ट, स्निग्ध, मुलायम, चिकनाई से युक्त, मधुर, शीतल, रुचिकर, बुद्धिवर्धक, बलवर्धक, स्मृतिवर्धक, जीवनदायक, रक्तवर्धक, वाजीकारक, आयुष्यकारक एवं सर्व रोग को हरने वाला है।
दोस्तों, जो रोज़ गाय के दूध का नियमित सेवन करता है उसे कैंसर जैसी महाभयानक बीमारी कभी हो ही नहीं सकती है। तो दोस्तों, आपको हमारे वीडियो कैसे लगे? वीडियो पसंद आने पर इसे लाइक करें, शेयर करें और यदि आपके मन में कोई प्रश्न तो आप उसे कमेंट द्वारा ज़रूर पूछें। मैं जल्द ही रिप्लाई करने की कोशिश करूँगी। धन्यवाद।